हेलो नमस्कार, मैं purvank, बहुत बहुत स्वागत है आपका AabhaOnlineAcademy में। ये हमारा हड़प्पा संस्कृति का दूसरा पार्ट है। पहले पार्ट में हमने भौगोलिक विस्तार से व्यापार तक बात किया है। अगर आपने पहले पार्ट को नहीं देखा है तो हमारे चैनल पे जाके पहले पार्ट को देख लीजिए। और वीडियो को स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के। तो अब फटाक से जो है पहले पार्ट को हम रिकैप करते हैं। देखिए, इसका हड़प्पा नाम इसलिए पड़ा क्योंकि उन्नीस सौ इक्कीस ईस्वी में जो आधुनिक जो हड़प्पा नामक स्थल है पाकिस्तान में, उसी के नाम पे जो है इसका हड़प्पा नाम पड़ा, क्योंकि सबसे पहले उसी की खुदाई हुई थी। और भारत भारतीय पुरातत्व विभाग के महानिदेशक जॉन मार्शल के निर्देशन में राय बहादुर दयाराम साहनी ने उन्नीस सौ इक्कीस में हड़प्पा और राखाल दास बनर्जी ने उन्नीस सौ बाईस ईस्वी में मोहनजोदड़ो की खुदाई करवाई थी। हड़प्पा में हम देखेंगे कौन-कौन से स्थल आते हैं, कौन-कौन से क्षेत्र आते हैं। तो इसमें पंजाब, सिंध और बलूचिस्तान के भाग ही नहीं बल्कि गुजरात, राजस्थान, हरियाणा और पश्चिम उत्तर प्रदेश के सीमांत भाग भी सम्मिलित हैं। अब हम देखते हैं कि हड़प्पा के जो महत्वपूर्ण स्थल कौन-कौन है। तो सबसे पहले तो हड़प्पा है, उसके बाद मोहनजोदड़ो, लोथल, चन्हुदड़ो, कालीबंगा, राखीगढ़ी, कोटदीजी, बनावली, रोपड़, रंगपुर, आलमगीरपुर, सुत कांगेडोर, मांडा, सुतकाहको और सुरकोटा। ये पंद्रह जो है हड़प्पा के महत्वपूर्ण स्थल है। अब हम बात करते हैं काल निर्धारण की। तो काल निर्धारण की हम बात करें तो सबसे पहला प्रयास जो है जॉन मार्शल ने किया। उन्नीस सौ इकतीस ईस्वी में उन्होंने इस सभ्यता का जो तिथि है लगभग बत्तीस सौ पचास से सत्ताईस सौ पचास ईस्वी निर्धारण किया। लेकिन सर्वाधिक जो मान्य है वो है कार्बन फोर्टीन विधि का, जिसमें ये पाया गया कि तेईस सौ पचास से लेकर सत्रह सौ पचास ईस्वी जो है इसका समय रहा। अब काल निर्धारण की अगर बात करें तो जो जो विद्वान जो है उन्होंने कब कब टाइम दिया है उसको देखते हैं। जॉन मार्शल जो है बत्तीस सौ पचास से सत्ताईस सौ पचास ईसा पूर्व, अर्नेस्ट मैके ने अट्ठाईस सौ से पच्चीस सौ ईसा पूर्व, माधव स्वरूप वत्स ने पैंतीस सौ से सत्ताईस सौ ईसा पूर्व, सी जे गैड ने तेईस सौ से सत्रह सौ पचास ईसा पूर्व, मार्टिमर व्हीलर ने पच्चीस सौ से पंद्रह सौ ईसा पूर्व, फेयर सर्विस ने दो हज़ार से पंद्रह सौ ईसा पूर्व, रेडियो कार्बन जो सर्वाधिक मान है तेईस सौ पचास से सत्रह सौ पचास। अगर ये नहीं रहा ऑप्शन में तो आप एन सी ई आर टी को प्रीफर कर सकते हैं पच्चीस सौ ईसा पूर्व से अठारह सौ ईसा पूर्व, और डी पी अग्रवाल ने तेईस सौ ईसा पूर्व से सत्रह सौ ईसा पूर्व। अब बात करते हैं इसके चार भौगोलिक स्थल कौन-कौन से, मांडा, आलमगीरपुर, दायमाबाद और सुतकांगेडोर। ये चार जो है हड़प्पा के प्रमुख स्थल हैं। नए नजर नगर योजना और संरचनाएं की बात करें तो हड़प्पा संस्कृति की जो प्रमुख विशेषता रही इसकी नगर योजना प्रणाली रही थी।
हड़प्पा और मोहनजोदड़ो दोनों नगरों के अपने अपने दुर्ग थे जहां शासक वर्ग जो है रहते थे। नगरों में भवनों के बारे में एक विशेष बात थी कि ये ग्रिड का ग्रिड की तरह व्यवस्थित थे। सड़कें एक दूसरे को समकोण पे काटती थी और नगर अनेक खंडों में विभक्त थे। अब बात करते हैं मोहनजोदड़ो से एक विशाल स्नानागार मिला है जिसका जो लंबाई है ग्यारह पॉइंट एट एट मीटर है और जो चौड़ाई है seven point zero one metre और गहराई जो है two point four three metre गहरा है। इसके मध्य में जो है स्नान कुंड जो है स्थित था और इसमें उतरने के लिए उत्तर और दक्षिण से सीढ़ियाँ जो है बनाई गई थी। और इसका प्रयोग कब लोग करते थे? जब धार्मिक अनुष्ठान जो होता था उसमें अगर कोई फेस्टिवल वगैरह है उसमें इसमें लोग स्नान करते थे। जॉन मार्शल ने इसको जो है विश्व का आश्चर्यजनक जो है निर्माण बताया। मोहनजोदड़ो में एक अनागार भी मिला है जो 45.71 मीटर लंबा और 15.23 मीटर चौड़ा। कृषि की बात करें तो वर्तमान में सिंधु प्रदेश में पहले की अपेक्षा बहुत कम वर्षा होती है, इसलिए यह प्रदेश अब कम उपजाऊ है। सबसे पहले कपास पैदा करने का जो श्रेय है सिंधु सभ्यता के लोगों को जाता है। क्योंकि कपास का उत्पादन सबसे पहले सिंधु क्षेत्र में हुआ, इसलिए यूनान के लोग इसे सिंडन कहने लगे। सबसे पहले हुआ सिंधु में, इसलिए इसे सिंडन कहने लगे। अगर पशुपालन की बात करें तो यहाँ के लोग बैल, गाय, भैंस, बकरी, भेड़ और सुअर पालते थे। इन्हें कुबड़ वाला सांड विशेष प्रिय था। इसके अतिरिक्त ये गधे और ऊँट भी पालते थे। कुत्ते प्रारंभ से ही पालतू जानवर थे और बिल्ली भी पाली जाती थी। शिल्प और तकनीक की बात करें तो यहाँ के लोग जो है कांसे का जो है निर्माण और प्रयोग से भली भांति परिचित थे, क्योंकि कांस्य युगीन सभ्यता है तो यहाँ पे कांस्य का जो है ज़्यादा प्रयोग होता था और कांस्य जो है तांबे में टीन मिलाकर जो है बनाया जाता है। अब व्यापार की बात करें तो यहाँ के लोग जो है हड़प्पाई लोग सिंधु सभ्यता क्षेत्र के भीतर पत्थर, धातु और हड्डी आदि का व्यापार करते थे। अब हम देखेंगे कि कौन से जगह से क्या ये लोग निर्यात और आयात करते थे। आयातित का जो प्रमुख प्रमुख आयातित कच्चा माल जो है, कच्चा माल चांदी ईरान और अफगानिस्तान से, टीन जो है अफगानिस्तान और ईरान से, सोना अफगानिस्तान और फारस से और दक्षिण भारत से, लाजवर्त जो है मेसोपोटामिया और अफगानिस्तान से, तांबा खेतड़ी राजस्थान और बलूचिस्तान से, नीलरत्नमणि बद खा और अफगानिस्तान जो अफगानिस्तान में जो बद खासा जो है वहाँ से, सेलखड़ी बलूचिस्तान से, राजस्थान गुजरात से, नीलमणि जो है महाराष्ट्र दक्षिण भारत, हरितमणि दक्षिण एशिया, शंख और कौड़िया जो है सौराष्ट्र दक्षिणी भारत, शिलाजीत हिमालय क्षेत्र से, सीसा ईरान, अफगानिस्तान और राजस्थान से। अब हम बात करते हैं राजनीतिक संगठन की। हड़प्पाकालीन राजनीति व्यवस्था के वास्तविक स्वरूप के बारे में हमें कोई स्पष्ट जानकारी नहीं है, लेकिन हड़प्पा संस्कृति की व्यापकता एवं विकास को देखने से ऐसा लगता है कि यह सभ्यता किसी केंद्रीय शक्ति से संचालित होती थी। देखिए, साक्ष्य तो नहीं है, लेकिन इसको देख के ऐसा लगता है, ऐसा माना जाता है कि इसका जो संचालन है किसी केंद्रीय सत्ता के द्वारा जो होती है। चूँकि हड़प्पावासी वाणिज्य की ओर आर्थिक अधिक आकर्षित हैं, इसलिए माना जाता है कि संभवतः हड़प्पा सभ्यता का शासन वर्ग माने जो है शासन जो है वणिक वर्ग के हाथों में था। देखिए, यहाँ पे ऐसा देखने को मिलता है कि यहाँ के जो लोग हैं वाणिज्य की ओर ज़्यादा आकर्षित हैं, तो ऐसा माना जाता है कि इस सभ्यता के जो लोग हैं और इस सभ्यता का जो शासन है वो वणिक वर्ग के हाथों में था। हड़प्पाकालीन सब प्रशासन संबंधित इतिहासकारों का मत, कौन से इतिहासकार क्या मानते हैं देखते हैं। हंटर का मानना है कि राजतंत्रात्मक न होकर जनतंत्रात्मक जो है शासन था। व्हीलर का मानना है कि मध्यम वर्गीय जनतंत्रात्मक शासन एवं धर्म की महत्ता को स्वीकारा। स्टुअर्ट पिगट का मानना है पुरोहितों का शासन, हड़प्पा एवं मोहनजोदड़ो का जुड़वा राजधानी माना गया। मैके के द्वारा माना गया प्रतिनिधि शासन, बीबी स्टुअर्ट गुलामों पर आधारित लोकप्रिय विचार जो है व्यापारियों का शासन। जो सर्वाधिक मान्य जो है लोगों का मानना है कि जो विचार है व्यापारियों का शासन। सामाजिक जीवन की बात करें तो समाज की इकाई परंपरागत तौर पर परिवार थी, यानी समाज की जो इकाई है वो कौन परंपरागत तौर पर कौन थी? परिवार थी। मातृदेवी की पूजा तथा मुहरों पर अंकित चित्रों से यह परिलक्षित होता है कि हड़प्पा समाज संभवतः मातृसत्तात्मक था। जैसे अभी का समाज क्या है? पितृसत्तात्मक है, लेकिन उस टाइम का जो समाज क्या था? मातृसत्तात्मक था। नगर नियोजन, दुर्ग, मकानों के आकार एवं रूपरेखा तथा शवों के दफनाने के ढंग को देखकर ऐसा प्रतीत होता है कि सैंधव समाज अनेक वर्गों जैसे पुरोहितों, व्यापारी, अधिकारी, शिल्पी एवं श्रमिक में विभाजित रहा होगा। देखिए, जो दफनाने का जो तरीका है उसको देख के ये पता चलता है कि ये वर्ग में पुरोहित, व्यापारी, अधिकारी, शिल्पी एवं श्रमिक में विभाजित था। सैंधव सभ्यता के लोग युद्ध प्रिय कम शांति प्रिय अधिक थे, यानी इस सभ्यता के लोग युद्ध झगड़ा वगैरह में जो है उतना इंटरेस्टेड नहीं थे, ये लोग शांति प्रिय अधिक थे। सिंधु सभ्यता के निवासी शाकाहारी एवं मांसाहारी दोनों थे। भोज्य पदार्थों में गेहूं, जौ, मटर, तिल, सरसों, खजूर, तरबूज के सिंधु क्षेत्र के साथ गाय, सुअर, बकरी, मछली आदि का मांस प्रमुख रूप से प्रयोग में लाया जाता था। यानी ये लोग गेहूं, जौ, मटर, तिल, सरसों, खरबूज, खजूर, तरबूज और मांसाहारी में गाय, सुअर, बकरी, मछली आदि जो है इनका मांस जो है प्रयोग करते थे। वस्त्र सूती एवं ऊनी दोनों प्रकार के पहने जाते थे। आभूषणों का प्रयोग पुरुष एवं महिलाएं दोनों करती थे। माने जो है आभूषण दोनों पहनते हैं, जैसे आज भी देखते हैं कि पुरुष और महिलाएं जो है आभूषण जो है पहनते हैं। मनोरंजन के लिए पासे का खेल, नृत्य, शिकार, पशुओं की लड़ाई आदि प्रमुख साधन थे। धार्मिक उत्सव एवं समारोह समय समय पर धूमधाम से मनाए जाते थे। यानी जैसा हम आज भी देखते हैं कि हमारे समाज में जो है फेस्टिवल वगैरह जो है धूमधाम से मनाया जाता है, तो उस टाइम भी ये लोग धूमधाम से मनाते थे। धार्मिक प्रथा है। हड़प्पा में पकी मिट्टी की स्त्री मूर्तियाँ बड़ी संख्या में मिले हैं। एक मूर्ति में स्त्री के गर्भ से निकलना निकलता एक पौधा दिखाया गया है। यह संभवतः पृथ्वी देवी की प्रतिमा है तथा इसका निकट संबंध पौधे के जन्म और वृद्धि से रहा होगा। इसलिए मालूम होता है कि हड़प्पाई लोग धरती को उर्वरकता का देवी समझते थे। देखिए यहाँ पे एक मूर्ति मिला है जिसमें ऐसे तो बहुत सारे मूर्तियाँ मिली हैं यहाँ पे, लेकिन एक मूर्ति में ये दिखाया गया है कि स्त्री के गर्भ से एक पौधा को दिखाया गया है, जो संभवतः क्या है पृथ्वी देवी की प्रतिमा है तथा इसके निकट जो है संबंध जो है पौधे के जन्म और वृद्धि से रहा है। इसलिए मालूम होता है कि यहाँ के लोग जो है धरती को उर्वरता की जो है देवी समझते थे और इसकी पूजा उसी तरह करते थे जिस तरह मिस्र के लोग नील नदी की नील नदी की देवी आइसिस की पूजा करते थे। यानी जैसे मेसोपोटामिया में आइसिस देवी की पूजा होती थी, वैसे ही यहाँ पे इनकी पूजा होती थी। सिंधु घाटी के पुरुष देवता, अब पुरुष देवता की बात करते हैं।
पुरुषों को एक मुहर पर चित्रित किया गया है। उसके सिर पर एक पर तीन सिंह है। इसमें एक योगी को ध्यान मुद्रा में एक पैर पर दूसरा और रखकर बैठे हुए जो पद्मासन होता है वैसे दिखाया गया है। उसके चारों ओर एक हाथी हाथी एक बाघ और एक गेंडा है। आसान के <clears throat> आसन के नीचे एक भैंस और तथा पैरों के पास दो हिरन है। यानी जो मूर्ति दिखाया गया है पद्मासन में दिखाया गया है, उसके चारों ओर क्या है, एक हाथी, एक बाघ और एक गेंडा है। आसन के नीचे एक भैंसा है तथा पैरों के पास दो हिरन है। मुहर पर चित्रित देवता को पशुपति महादेव कहा गया है। सिंधु सभ्यता में लिंग पूजन का प्रचलन मिलता है, जो कालांतर में शिव की पूजा से गहन रूप से जुड़ी हुई है। हड़प्पा में पत्थर पर बने लिंग और योनि के अनेक प्रतीक मिले हैं। देखिए, ये उस टाइम जो है ना भगवान शिव के जो है पूजा का जो है साक्ष्य मिलता है। अब बात करते हैं धार्मिक प्रतीक चिन्ह जो है हड़प्पा से क्या क्या मिला है। ताबीज जो है भूत प्रेत से बचने के लिए आज भी लोग पहनता है। बैल शिव का वाहन, स्वास्तिक सूर्य का उपासना का प्रतीक, योगी शिव योगीश्वर, बकरा बलि हेतु, श्रृंग शिव का रूप, नाग पूजा हेतु, भैंसा देवताओं की शत्रुओं पर विजय का प्रतीक, युगल सावधान पति के साथ पत्नी का सत, सती होना। देखिए इसमें से आपको मैक्सिमम चीज़ जो है ना आज देखने को मिलेगा कि हाँ आज के समाज में भी बहुत सारे ऐसे चीज़ें हैं जो मौजूद है। अब हम बात करते हैं वृक्षों और पशुओं की पूजा। सिंधु क्षेत्र के लोग वृक्ष पूजा करते थे, यानी उस उस टाइम में जो है सिंधु सभ्यता के जो जितने भी आपको लोग मिलेगा वो क्या करते थे, वृक्षों का पूजा करते थे। एक सील मुहर पर पीपल की डालों के बीच विराजमान देवता का चित्र है। मैंने एक जो सील है यानी जिसको मोहर हम लोग बोलते हैं उस पे क्या है, विराजमान क्या है, देवता है। हड़प्पा काल में पशु पूजा प्रचलन में था, यानी आज भी हम देखते हैं कि यहाँ हमारे यहाँ गौ माता उनकी पूजा करते हैं। तो उस टाइम में भी क्या है, पशुपालन जो है पशुओं का जो है पूजा होता था। कई मोहरों पे पशुओं की आकृतियाँ मिली है।
यानी बहुत से ऐसे आपको मुहर मिलेगा उस पर जो है पशु को अंकित किया गया, उनकी आकृतियों को अंकित किया गया है। इनमें सबसे महत्वपूर्ण है एक सींग वाला जानवर यूनिकॉर्न, जो गेंडा हो सकता है। आज भी हमारे यहाँ आसाम में जो है काजीरंगा नेशनल पार्क में आपको एक सींग वाले गेंडे मिलेंगे, तो ये हो सकता है कि हाँ गेंडे हैं। उसके बाद कुबड़ वाला सांड है, गौपूजन का प्रमाण नहीं मिलता है उस टाइम जो है गौपूजन का जो है प्रमाण नहीं मिलता है। सिंध प्रदेश के निवासी वृक्ष, पशु और मानव के स्वरूप में देवताओं की पूजा करते थे, परंतु वे अपने इन देवताओं के लिए मंदिर नहीं बनाते थे। यानी पूजा तो वो लोग करते थे, लेकिन आज के ज़माने में कैसे हम लोग मंदिर बनाते हैं, उस टाइम जो है वो लोग मंदिर नहीं बनाते थे। हड़प्पाई लोग तावीज़ धारण करते थे। संभवतः हड़प्पाई लोग विश्वास करते थे भूत प्रेत उनका अनिष्ट कर सकते हैं, इसलिए उनसे बचने के लिए तावीज़ पहनते थे। आज भी हम लोग देखते हैं कि यहाँ तावीज़ वगैरह पहनते हैं, तो वो लोग भी तावीज़ पहनते थे। सिंधु नगरों की खुदाई से किसी भी मंदिर के अवशेष नहीं मिले हैं। मोहनजोदड़ो से प्राप्त मुहर पर स्वास्तिक का अंकन सूर्य पूजा का प्रतीक माना जाता है। देखिए, हड़प्पा संस्कृति से किसी भी मंदिर के अवशेष नहीं मिले हैं, लेकिन जो स्वास्तिक का जो मुहर पे अंकन मिला है साक्ष्य, उससे ऐसा माना जाता है कि ये जो है सूर्य पूजा का जो है प्रतीक है। हिंदू धर्म में आज भी स्वास्तिक को पवित्र मांगलिक चिन्ह माना जाता है। इसे चतुर्भुज ब्रह्मा का रूप स्वीकार किया गया है। यानी आज भी आप देखते हैं कि स्वास्तिक जो है हमारे यहाँ दिवाली वगैरह में या कहीं पे भी जो धार्मिक अनुष्ठान वगैरह होता है वहाँ पे स्वास्तिक का चिन्ह बनाया जाता है और इसको जो है इसे चतुर्भुज ब्रह्मा का जो है रूप स्वीकार किया जाता है। हड़प्पाई लिपि की बात करते हैं। सिंधु लिपि के बारे में सर्वप्रथम विचार व्यक्त करने वाले व्यक्ति अलेक्जेंडर कनिंघम थे। जो अलेक्जेंडर कनिंघम थे वही थे जिन्होंने अपना पहले विचार जो है इसके लिपि के बारे में दिया। कनिंघम ने अठारह सौ तिहत्तर ईस्वी में विचार व्यक्त किया कि इस लिपि का संबंध ब्राह्मी लिपि से है। ये जो लिपि है कौन सा है? ब्राह्मी लिपि। सिंधु लिपि को पढ़ने का सर्वप्रथम प्रयास जो है उन्नीस सौ पच्चीस ईस्वी में एल ए वेडल ने किया था। देखिए, अगर हम बात करते हैं विचार किसने व्यक्त किया तो कौन थे? अलेक्जेंडर कनिंघम। कब किया? अठारह सौ तिहत्तर ईस्वी में। लेकिन अगर पढ़ने का अगर किसी ने सबसे पहले प्रयास किया किसी ने तो कौन से? वो थे एल ए वेडल।
हड़प्पाई लिपि का सबसे पुराना साक्ष्य अठारह सौ तिरपन ईस्वी में मिला था तथा उन्नीस सौ तेईस ईस्वी तक पूरी लिपि प्रकाश में आ गई। यानी सबसे पुराना कब मिला था? अठारह सौ तिरपन में, और उन्नीस सौ तेईस ईस्वी में पूरी लिपि प्रकाश में आ गई। क्यों? क्योंकि उस टाइम तक हड़प्पा संस्कृति की खोज हो चुकी थी, किंतु वह अभी तक पढ़ी नहीं जा सकी है। लिपि न पढ़े जाने का कारण साहित्य में हड़प्पाई लोगों का क्या योगदान रहा, कुछ कहा नहीं जा सकता। देखिए, जब यही नहीं पता है कि वो कौन से लिपि यूज करते थे, वो कैसे लिखते थे, वो उन्होंने क्या लिखा है, तो साहित्य के बारे में क्या जानकारी मिलेगी? कुछ नहीं। पत्थर की मुहरों और अन्य वस्तुओं पर हड़प्पाई लेखन लगभग जो है चार हजार नमूने हैं। इस लिपि में कुल मिलाकर दो सौ पचास से चार सौ तक भावचित्रात्मक पिक्टोग्राफ अक्षर हैं तथा चित्र के रूप में लिखा प्रत्येक अक्षर किसी ध्वनि, भाव या वस्तु का सूचक है। यानी चार हजार जो है नमूने मिले हैं, जिसमें कुल मिलाकर दो सौ पचास से चार सौ के बीच जो है भावचित्रात्मक अक्षर हैं। इस लिपि में मछली, चिड़िया, मानव आकृति आदि के चिन्ह मिलते हैं। सिंधु लिपि के जो साक्ष्य मिले हैं उनमें अधिकांशतः दाएं से बाएं लिखे मिले हैं, यानी जैसे हम लोग आज लिखते हैं ना दाएं से बाएं, वैसे जैसे कि फारसी लिपि है। कुछ बाएं से दाएं लिखे मिले हैं जैसे कि ब्राह्मी लिपि। एवं कुछ में गौमूत्रिका लिपि का प्रयोग हुआ है कालीबंगा से प्राप्त ठीकरे से, यानी कुछ में गौमूत्रिका का जो है प्रयोग हुआ है। सामान्यतः माना जाता है कि सिंधु लिपि दाएं से बाएं की ओर लिखी जाती थी। सभी भारतीय लिपियां बाएं से दाएं लिखी जाती है। हड़प्पा लिपि वर्णात्मक नहीं बल्कि मुख्यतः चित्रलेखात्मक है, यानी इसीलिए इसको जो है आज तक जो है पढ़ा नहीं गया गया, इसको क्या किया गया है, आज तक पढ़ा नहीं गया है। अब हम बात करेंगे मापतौल। जैसे आज भी हम लोग क्या करते हैं, मापतौल के लिए अलग-अलग जो है बटकारों का यूज करते हैं। अलग-अलग जगहों पे आप कहीं पे इलेक्ट्रॉनिक जो है तराजू का यूज होता है, तो कहीं पे जो है हाथ से यूज किया जाता है। बाट के रूप में मनके एवं जवाहरात की बहुत सी वस्तुएं पाई गई हैं, जिसने प्रकट होता है कि तौल में सोलह या उससे के आवर्तकों का व्यवहार था, जैसे सोलह, चौंसठ, एक सौ साठ, तीन सौ बीस और छः सौ चालीस। यानी जो भी था वो सोलह का क्या है, गुणज ही था। हड़प्पाई लोगों को माप का ज्ञान था। ऐसे डंडे पाए गए जिनका माप के निशान लगे हुए हैं। इनमें एक डंडा कांसे का भी है। यानी जैसे हम लोग क्या करते हैं, किसी चीज़ की लंबाई नापनी है तो एक मापदंड जो है बना देते हैं कि हाँ इतना हाइट होना चाहिए, उससे जो है मापना स्टार्ट कर देते हैं।
मोहनजोदड़ो से सीप और लोथल से हाथी के दांत का बना एक स्केल मिला है। सुरकोटदा से तराजू के साक्ष्य मिले हैं। अब बात करते हैं मृदभांड की। देखिए मृदभांड क्या है, उनकी जो शिल्प जो थे उसकी शिल्प के बारे में हम अब बात करेंगे। हड़प्पाई लोग कुम्हार के चाक का उपयोग करने में अधिक कुशल थे। आज जो कुम्हार जो है चाक का यूज करता है, उस टाइम भी वो लोग क्या करते थे, उस चाक का प्रयोग करते थे। हड़प्पाई मृदभांडों पर सामान्यतः वृत्त या वृक्ष की आकृति मिलती है। मृदभांड अधिकांशतः लाल एवं गुलाबी रंग के थे। इन पर अलंकरण काले रंग से हुआ था। मृदभांडों पर सिंधु लिपि मिलती है, यानी उस टाइम का है तो वो उन्होंने अपना, जैसे हम आज क्या करते हैं, जैसे कोई कंपनी कोई बर्तन बनाती है तो अपना नाम वगैरह जो है उस पर छाप देती है, तो उसी टाइप से उस टाइम भी लोग जो है जो बनाते थे उन्होंने अपने जो है लिपि को छाप दिया। लोथल से प्राप्त मृदभांड में एक वृक्ष पर मुंह में मछली पकड़े हुए एक पक्षी को दर्शाया गया है तथा नीचे एक लोमड़ी का चित्र है। यह पंचतंत्र की प्रसिद्ध कथा चालाक लोमड़ी को दर्शाता है। यानी एक मृदभांड मिला है लोथल से, जिसमें एक वृक्ष पर मुंह में मछली पकड़े हुए एक पक्षी को दर्शाया गया है और नीचे एक लोमड़ी है। और जैसे हमारे यहाँ एक कहावत है ना, चालाक लोमड़ी, उसकी प्रसिद्ध जो है कथा को दर्शाता है। कालीबंगा से मिले मुहरें। कालीबंगा से कौन कौन सी मुहरें मिली हैं? हड़प्पा संस्कृति की सर्वोत्तम कालीकृतियाँ उसकी मोहरें हैं। अब तक लगभग 2000 मुहरें प्राप्त हुई है। मुहरों पर लघु लेखों के साथ साथ एक श्रृंगी पशु, भैंस, बाघ, सांड, बकरी और हाथी की आकृतियां उकेरी गई है। मुहरों के बनाने में सर्वाधिक उपयोग सेल खड़ी का माने जो है किया गया है। जो उपयोग सबसे ज़्यादा मुहर बनाने में किसका किया गया है? सेल खड़ी का किया गया है। लोथल और देसलपुर से तांबे की बनी मुहर प्राप्त हुई है। सेंधव मुहरें प्रायः बेलनाकार, वर्गाकार, आयताकार और वृत्ताकार है। मोहनजोदड़ो एवं लोथल से नाव की आकृतियाँ जो है अंकित मुहर पे मिली हैं। जो मुहर मोहनजोदड़ो और लोहल लोथल से मिली है उसमें किसका आकृति है? नाव की आकृति है। अब बात करते हैं प्रतिमाएं की। कांसे की नर्तकी उनकी मूर्ति कला का सर्वश्रेष्ठ नमूना है। संपूर्ण मूर्ति गले में पड़े हार के अलावा पूर्णतः नग्न है। यह लुप्त मोम पद्धति पर आधारित है। मोहनजोदड़ो से दो तांबे की मानव मूर्ति और भैंसे एवं भेड़ की कांस्य मूर्ति मिली है। हड़प्पा एवं चन्हुदड़ो से बैलगाड़ी तथा इक्का गाड़ी प्राप्त हुआ है। यानी मोहनजोदड़ो से भी मिला है और हड़प्पा और चन्हुदड़ो से भी मिला है। मृण मूर्तियाँ सिंधु प्रदेश में अत्यधिक संख्या में आग में पकी मिट्टी जो टेराकोटा कहलाती है की मूर्तियाँ मिलती हैं। यानी जैसे बहुत सी मूर्तियों को बनाया और उसको क्या किया, आग में पका दिया। इनमें पक्षी, कुत्ते, भेड़, गाय, बैल और बंदर की प्रतिकृतियाँ मिलती हैं। पुरुषों और स्त्रियों की प्रतिकृतियाँ भी मिलती हैं, जिनमें पुरुषों से स्त्रियाँ की संख्या अधिक। कहने का मतलब यह है कि यहाँ पे पक्षी, कुत्ते, भेड़, गाय, बैल, बंदर की प्रतिकृतियाँ मिलती हैं। पुरुषों और स्त्रियों की भी जो है, स्त्रियों की भी प्रतिकृतियाँ मिली हैं, जिसमें पुरुषों से स्त्रियों की संख्या जो है अधिक है। अब हम बात करते हैं अंतिम संस्कार की। सिंधु सभ्यता में मृतकों के अंतिम संस्कार की तीन प्रथाएं मिलती हैं। दाह संस्कार, इसमें शव को पूर्ण रूप से जलाने के बाद भस्मावशेष को मिट्टी के पात्र में रखकर दफना दिया जाता था। हिंदू विधि से मिलती प्रथा, यानी आज भी ये हिंदू जो है जो प्रथा है हिंदुओं की, उसमें देखते हैं क्या कि जो शव होता है उसका जो है दाह संस्कार किया जाता है। यह सर्वप्रमुख प्रथा थी, ये उस सभ्यता की जो है सबसे सर्वमुख प्रथा थी। पूर्ण समाधिकरण, इसमें संपूर्ण शव को भूमि में दफना दिया जाता था। आंशिक समाधिकरण, इसमें पशु पक्षियों के खाने के बाद बचे शेष भाग को भूमि में दफना दिया जाता था। पारसी विधि जो है ऐसा ही विधि है, उससे मिलती जुलती ये प्रथा है। सामान्यतः मृतकों को उत्तर दक्षिण क्रम में सिर उत्तर की ओर एवं पैर दक्षिण की ओर करके दफनाया जाता था। इसके अपवाद हड़प्पा एवं कालीबंगा में दक्षिण उत्तर क्रम में, लोथल में पूर्व पश्चिम क्रम में, रोपड़ में दक्षिण पूर्व क्रम में मृतक को दफनाए जाने के प्रमाण मिले हैं। एक, एक कब्र में एक ही व्यक्ति को दफनाया जाता था, परंतु कालीबंगा से एक और लोथल से तीन युगल युग्म समाधिकरण सावधान मिले हैं, जिनमें एक कब्र में दो दो मृतक दफनाए गए हैं। यानी लोथल से जो है तीन युगल और कालीबंगा से एक ऐसे कब्र मिला है जिसमें दो दो मृतकों को दफनाया गया है। रोपड़ की कब्र से मालिक के साथ कुत्ते को दफनाए जाने के प्रमाण मिले हैं। लोथल की एक कब्र से मृतक के साथ बकरे को दफनाए जाने का जो है प्रमाण मिला है। यानी लोथल से जो है एक ऐसा कब्र मिला है जिसमें मृतक के साथ बकरे को दफनाया गया है और ऊपर में एक कब्र ऐसा है जिसमें मालिक के साथ उसके कुत्ते को भी दफना दिया गया है। उद्भव, उत्थान और अवसान। देखिए, परिपक्व हड़प्पा संस्कृति का अस्तित्व संभवतः 2550 ईसा पूर्व से 1900 ईसा पूर्व के बीच रहा। यह संस्कृति एक ही प्रकार के औजारों, हथियारों और घरों का प्रयोग करती रही। इसका जो परिपक्व जो समय है संभवतः माना जाता है 2550 ईसा पूर्व से 1900 ईसा पूर्व जो है माना जाता है। और ये संस्कृति एक ही प्रकार के औजारों, हथियारों और घरों का प्रयोग करती रही। मोहनजोदड़ो की मृदमाण कला में समय समय पर परिवर्तन भी दिखाई देते हैं। ईसा पूर्व उन्नीसवीं सदी में आकर इस संस्कृति के दो महत्वपूर्ण नगर हड़प्पा और मोहनजोदड़ो लुप्त हो गए। उन्नीसवीं सदी आते आते जो है ये दोनों लुप्त हो गए। अन्य अन्य स्थानों में हड़प्पा संस्कृति गुजरात, राजस्थान, हरियाणा और पश्चिम उत्तर प्रदेश के अपने सीमांत क्षेत्रों में लंबे समय तक जीवित रही। यानी जो सीमांत क्षेत्र हैं गुजरात, राजस्थान, हरियाणा के, उसमें ये लंबे समय तक जीवित रही। संभवतः सिंधु क्षेत्र में वर्षा की मात्रा तीन हजार ईसा पूर्व के आसपास कुछ बढ़ी और पुनः दूसरी सहस्त्राब्दी 2000 ईसा पूर्व के आरंभ में कम हो गई। इससे खेती और पशुपालन पर दुष्प्रभाव पड़ा। विद्वानों का मानना है कि तीन हजार ईसा पूर्व के आसपास इसमें जो है बहुत ज़्यादा वर्षा देखने को मिलता है और वहीं 2000 ईसा पूर्व आते आते जो है ये वर्षा जो है कम हो जाता है, जिसके कारण क्या होता है, खेती और पशुपालन पर दुष्प्रभाव पड़ता है। अब बारिश वर्षा होगा ही नहीं तो खेती क्या होगा। कुछ लोगों का मत है कि पड़ोस के रेगिस्तान से फैलने के रेगिस्तान के फैलने से मिट्टी में लवणता बढ़ गई और उर्वरकता घटती गई, इसी से सिंधु घाटी जो है मैंने सिंधु सभ्यता का पतन हो गया। देखिए, ऐसा कयास लगाए जाते हैं, अभी तक इस टाइप का कुछ साक्ष्य मिला नहीं है, लेकिन विद्वान जो है कयास लगाते हैं कि ऐसा हो सकता है। दूसरा मत यह है कि जमीन धंस गई या ऊपर उठ गई, जिससे इसमें बाढ़ का पानी जो है जमा हो गया। भूकंप के कारण सिंधु नदी की धारा परिवर्तित हो गई, जिसके फलस्वरूप मोहनजोदड़ो का पृष्ठ प्रदेश पूर्णतः नष्ट हो गया। यह भी मत है कि हड़प्पा संस्कृति को आर्यों ने नष्ट कर दिया, परंतु इसके साक्ष्य बहुत कम है। देखिए, अभी तक कुछ ठोस सबूत नहीं मिले, लेकिन विद्वान जो है अपने कयास लगाते हैं, अपने जो है जो भी मत है उसको प्रस्तुत करते हैं कि ऐसा भी हो सकता है। अब देखिए, सिंधु घाटी जो सभ्यता है उसके पतन में जो इतिहासकारों का मत है वो देखते हैं। गार्डन गार्डन चाइल्ड एवं व्हीलर जो है उनका मानना है सैंधव सभ्यता विदेशी आक्रमणों एवं आर्यों के आक्रमण से नष्ट हुई, लेकिन अभी तक इसके कोई साक्ष्य है नहीं। जॉन मार्शल का मानना है इस सभ्यता के विनाश के लिए भूकंप उत्तरदायी था, प्रशासनिक शिथिलता के कारण इस सभ्यता का विनाश हुआ। इसके भी अभी तक कोई साक्ष्य नहीं है। अर्नेस्ट मैके, जॉन मार्शल का फिर से मत है कि सिंधु सभ्यता बाढ़ के कारण नष्ट हो गई। फेयर सर्विस जो है उनका मानना है संसाधनों में जो है कमी, वनों का कटाव एवं पारिस्थितिक संतुलन का पतन जो है का, जो है का कारण रहा। ऑरेल स्टाइन का मानना है कि जलवायु परिवर्तन के कारण यह सभ्यता नष्ट हो गई। मार्टिमर व्हीलर का मानना है कि हड़प्पा सभ्यता का जो आकस्मिक अंत हुआ था, हड़प्पा सभ्यता का आधार जो है विदेशी था। लैम्ब्रिक जो है उनका मानना है कि जनसंख्या वृद्धि। एम आर साहनी जो है यह सभ्यता भूतात्विक परिवर्तन के कारण नष्ट हुई। राइक्स एवं डेल्स डी डी कौशाम्बी का मानना है मोहनजोदड़ो के लोगों को लोगों की आग लगाकर सामूहिक हत्या कर दी गई। यानी इसमें से किसी भी उसका जो है ना प्रॉपर ठोस नहीं मिला है, लेकिन ये लोग जो है कयास लगाते हैं कि हाँ ऐसा हो सकता है। अब बात करते हैं हड़प्पा संस्कृति की नागरिकोत्तर जो है अवस्था क्या रही। हड़प्पा संस्कृति संभवतः 1900 ईसा पूर्व तक अस्तित्व में रही। नागरिकोत्तर हड़प्पा संस्कृति के कुछ लक्षण पाकिस्तान में, मध्य में एवं पश्चिमी भारत जो है पंजाब, राजस्थान, हरियाणा और दिल्ली, उत्तर प्रदेश और जम्मू कश्मीर में दिखाई देते हैं। यानी जो इसका जो संभवतः जो काल रहा, जो अस्तित्व रहा 1900 ईसा पूर्व रहा, लेकिन उसके बाद भी जो है ये पाकिस्तान में, मध्य एवं पश्चिमी भारत में जैसे पंजाब, राजस्थान, हरियाणा और दिल्ली, उत्तर प्रदेश तथा जम्मू कश्मीर में दिखाई देते हैं। इस इनका काल संभवतः 1900 ईसा पूर्व से 1200 ईसा पूर्व तक हो सकता है।
हड़प्पा संस्कृति की नागरिकोत्तर जो है अवस्था को उप सिंधु संस्कृति कहते हैं। यह उत्तर हड़प्पा संस्कृतियाँ मूलतः ताम्रपाषाणिक है, जिनमें पत्थर और तांबे के औजार का उपयोग होता था। ये जो है ना, इसको उप सिंधु संस्कृति भी कहते हैं और इसमें जो है पत्थर और तांबे के औजार का जो है प्रयोग होता था। गांव में धातु संबंधी तकनीकी जानकारी के फैलने से खेती करने और बस्तियां बनाने में सहायता मिली। गिलुंद जो आहार संस्कृति का स्थानीय केंद्र जैसा लगता है, में ईंट की संरचनाएं मिली है, जो संभवतः दो हज़ार ईसा पूर्व से पंद्रह सौ ईसा पूर्व के मध्य रखा जा सकता है। जारवे बस्तियों में सबसे बड़ी दैमाबाद की बस्ती है, जो लगभग बाईस हेक्टेयर में बसी थी, जहां चार हज़ार की आबादी रही होगी। इसके स्वरूप को आद्य नागरिक कहा जाता है, कहा जा सकता है, परंतु अधिकांश जारवे बस्तियां ग्रामीण हैं। देखिए, बहुत ऐसे जो स्थान मिले हैं, गिलुंद हो गया, जारवे हो गया, जहाँ पे जो है अलग अलग जो है बस्तियां माना गया है, देखा गया है, जिनका समय जो है अलग अलग रहा। नागरिकोत्तर जो है हड़प्पाई बस्तियां स्वात घाटी में मिली है। यहाँ लोग पशुचारण के साथ साथ अच्छी खेती करते थे। स्वात घाटी के निवासी चाक पर लाल एवं काले रंग वाले मृतभांड तैयार करते थे। भारत में स्थित पंजाब, हरियाणा, उत्तर प्रदेश, जम्मू कश्मीर में कई उत्तर हड़प्पा स्थलों की खुदाई हुई है, जिनमें मांडा जम्मू कश्मीर में, पंजाब में चंडीगढ़ और संघोल, हरियाणा में दौलतपुर एवं उत्तर प्रदेश में आलमगीरपुर जो है और हुलसा उल्लेखनीय है। यानी भारत में बहुत से ऐसे हड़प्पा स्थल हैं जिनमें खुदाई की गई है, जिसमें आपको जम्मू कश्मीर में मांडा मिलेगा, पंजाब में चंडीगढ़ और सिंघो संघोल, हरियाणा में दौलतपुर और उत्तर प्रदेश में आलमगीरपुर और हुलास जो है उल्लेखनीय है। आलमगीरपुर में हड़प्पाई, उत्तर हड़प्पाई के लोग संभवतः कपास का प्रयोग धागे के लिए करते थे। आज भी हम लोग कपास का प्रयोग जो है कपड़ा बनाने के लिए करते हैं, उस टाइम भी ये जो है प्रचलन था। हड़प्पाई संस्कृति की उत्तरकालीन अवस्थाओं में कुछ बाहरी औजार और मृदभांड पाए गए, यानी ये वो काल था जिसमें आपको बाहरी जो है औजार जो है और मृदभांड जो है देखने को मिलेंगे, जिनसे संकेत मिलता है कि सिंधु घाटी में बाहर के लोग धीरे धीरे प्रवेश करने लगे थे। मोहनजोदड़ो की अंतिम अवस्था में असुरक्षा और अशांति के कुछ लक्षण दिखाई देते हैं। आभूषण की निधियां स्थान स्थान पर गड़ी मिली है और एक स्थान पर आदमी की खोपड़ियों के ढेर मिले हैं। हड़प्पा की अंतिम अवस्था में एक कब्रिस्तान में नए लोगों के अवशेष मिले हैं, जहां नवीनतम स्तरों पर नए प्रकार के मृतभांड हैं।
पंजाब और हरियाणा के कई स्थल लगभग 1200 ईसा पूर्व के उत्तरकालीन हड़प्पा मृदभांडों के साथ साथ धूसर मृदभांड, ग्रे वेयर और चित्रित धूसर मृदभांड पीजीडब्ल्यू जो है पाए गए हैं, जो आमतौर पर वैदिक लोगों से जुड़े हुए हैं। यानी हड़प्पा सभ्यता से जो है इतने जो है साक्ष्य मिले हैं और इन साक्ष्यों के आधार पे अनेक विद्वानों ने जो है अपना अलग-अलग मत दिया है, लेकिन अभी तक कोई ठोस सबूत नहीं मिला है कि इसका जो है उद्भव और इसका जो है अंत जो है किस कारण से हुआ। और अभी तक जो है इसके लिपि को पढ़ा भी नहीं जा सका है, तो इसकी जो लिपि जो है इसको भावचित्रात्मक कहते हैं। आज के वीडियो में इतना ही। आप दोनों वीडियो को जो है पार्ट वन और पार्ट वन, पार्ट वन और पार्ट टू को देखना ना भूलिएगा, क्योंकि आप पार्ट वन देखने के बाद ही पार्ट टू को देखिएगा, तभी आपको समझ में आएगा। अगर आपका कोई कमेंट है तो हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइए और अपने सजेशन हमें दे सकते हैं। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।